क्लिक दे सब्सक्राइब बटन और प्रिस्ट बेल आइकन और मोर आपटेब्स वल्कम एक्सप्रेंज ने टॉकिंग गुरुजी चैनल में आपको बहुत स्रागत है आई होप आप लोग अच्छे होंगी सो आज का चुछ हम लोग टॉपिक देखने बने हैं हम लोग कैसे एक यूएसबी बूटों में पेंट डाइब करते हैं इन इवन्तु ओनली इवन्तु के लिए तो मैं आज आप लोग के लिए स्टेप पर स्टेप बता दा हूं सो प्लीस एंट तक देखें अगर आप एंट तक नहीं देखेंगे तो पॉब्लम आ सकते हैं और यह टूटरल दे भी है मार नहीं तो वार्चॉल बॉक्स में तो मैं इसके उपर पहले से एक टूटरल केट किया हूं आई होप आप लोग ने देखा होगा अगर नहीं देखा होगा तो मैं इस वीडियो की डेशिशन लिंक में मैं उसका लिक देदगा आप जरूब वाच कर लिजी तो आप अपर आपको और नोटिफिकेशन का अइकन मिल जागा आप जोड़ो और नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दीजिए तिससे आपको और भी बेनेफिट मिलेगा अगर आप मेरी चैनल में पहले से सब्सक्राइब है तैंक यू सो मच अगर आप सोसल ने टॉकिंग साइट टेंडर करते है ओनली E1 फिरी स्टेप बाल स्टेप तो चलीए सो हम लोग सिस्टम के ऊपर आ चुके हैं देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग USB बूटबल करेंगे चदिकी USB बूटबल करने के लिए आपको पहले Eventu का ISO file चाहिए नहीं तो DVD चाहिए अगर आपके पास ISO file नहीं तो DVD file नहीं है तो आप bootable case नहीं कर पाएंगे USB तो देखें अगर आप सूच रहे होंगे जो देखें Eventu का ISO file कहां से डाउन्लोड करेंगे अगर आपको नहीं पाता है तो मैं आप लोग को दिखा देता हम जो देखें यह है Eventu का official website जो मैं इस वीडियो की description link में मैं इसका link देता हुआ अगर आप लोग चाहेंगे तो easily download कर पाएंगे and Eventu का latest version है 19.10 तो देखें यहापर download का option है otherwise यहापर page को थोड़ा सा scroll down करें जो देखें कि यहापर desktop के लिए है just आप desktop में आप click करें then यहाँ से भी आप easily download करता हैंगे जो 19.10 यह है Eventu का official website तो मैं इसको पहले से download करके रखाँ तो मैं इसको दुबारा download नहीं कराँगी तो देखें मैं आप लोग को ISO 5 दिखाए देता हूँ तो देखें इसका जो total size है 2.29 GB यहापर आपको internet का speed अच्छा होना चाहिए नहीं तो थोड़ा सा slow हो सकती है यह download complete होने में then उसके बास यहापर आपको minimum 8 GB का pen drive होना चाहिए अगर आपके पास 8 GB pen drive नहीं है तो 16 GB से भी आप easily यह कर पाएंगे तो देखें मेरे system में totally 16 GB pen drive पहले से मैं connect करके रखा हूँ then उसके बास यहापर आपको USB bootable gate करने के लिए आपको एक third party software की जलूरत लएगी then आप third party software कौन सो है तो इसके लिए तो देखें यह है third party software जो देखें paint.linux.com तो मैं इस वीडियो की decision link पर भी इसके link देदूँगा अगर आप लोग चाहेंगे तो easily download कर पाएंगे जो देखें यह बहुत ही छोटा है size है इसका जो देखें just यहापर आप download में click करें यह download हो जाएका जो देखें यह है total software जो देखें इसका जो size है 1.17 MB just then उसके बास यहापर हम लोग कैसे इसको bootable gate करतें तो देखतें just इसके दो पर आफ double click करें double click करने के बाद yes and no का option आख जांगा just आप यहापर yes पर click करें यह में click करें यहापर जो दो करनाrust है तो just यह पर अगर आप license agreement परना जाता हैं तो परसकते यहापर I agree क्क्लिक करें I agree में क्लिक आने के बाद यहाँ पर जोदिके Set up your selection page Then उसके बाद यहाँ पर जोदिके Select a distribution from the drop-down to put on your USB Just यहाँ पर आप क्लिक करगी एक drop-down box आपके समले open हो जाएगा जोदिकी यहाँ पर Linux का बहुँच सारा भर्शुन यहाँ पर available है आप कोई भी Linux यहाँ से bootable get कर पाएंगे USB Then यहाँ से आप Windows भी easily कर पाएंगे जोदिके Windows के लिए आपको फोगरा से last में आना परेकर यहाँ पर आपको easily Windows 10 भी यहाँ से कर पाएंगे Then यहाँ पर हम लोग event यूज़ करेंगे Just यहाँ पर जोदिके first है event event त्सक्राइब करें even त्सक्राइब करें यहाँ पर आपको जो second step है जो दिखें यहाँ पर ISO 5 को आपको देना पाएगा जो दिखें ISO 5 है मेरे desktop में Just यहाँ पर browse में क्लिक करें browse में klik úने के बास यहाँ पर आप desktop select कर दिजीए देन उसके बाद यहाँ पर मेरा ISO 5 को select कर लेता हूं then open कर लेता हूं open करने के पाद यहाँ पर third जो step है चोड़ी कि select the right letter of your USB just यहाँ से आप USB को select कर दीचे जो आपने paint डाइक यहाँ पर दिया है जो देखिए D डाइक में जो देखिए आप यहाँ बाद चेक कर दीचे नहीं तो अगर आप थोड़ा सा गलत देंगे तो बात में problem आ सकती है जो देखिए यह total three step है आपको यह complete करने के बाद यहाँ पर just आप create में click करती है create में click करने के बाद यहाँ पर आपको एक message होगा जो दीखिए यहाँ पर just आप यहाँ पर yes में click करती है yes में click करने के बाद यह तोड़न bootable होना start हो जागा यह process होने में थोड़ा सा आपको timing लग सकती है यह dependable करती है आपका USB कितना fast है अगर आप यहाँ आप 2.0 USB यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा timing लग सकती है अगर आप 3.0 यूज़ करेंगे तो ज्यादा timing नहीं लेगा minimum 5 to 7 minutes यहाँ पर लग सकती है इसको total complete होने यह total complete process होने के बाद हम लोग बाकी सरा जो की process है उस process को हम लोग step by step देखेंगे तो तब तक मैं इस tutorial को देखेंगे पेंड़ बुटबर के through then यह मेरा एक process बता है तो उसके बाद हम लोग second process में move करते हैं चोदिके second process आप रुफरसर भी करतांगे चोदिके मैं इस वीडियो की रेक्सेश्य में पर भी इसका link दोंकर अगर आप लोग download करना चाहते हैं तो इसनी download कर पाएंगे च जोदिके यह आपर latest portion है जोदिके 3.8 आप इसली इसको download कर पाएंगे then इसके बाद इसको हम लोग use कैसे करेंगे तो दीके मैं इसको फैले सी download करके आखना हूँ जस्ट इसको पर आप double click करने के बाद yes and no का option आज जागें जस्ट यहापर आप yes ने click करने के बाद यहाँ पर यहाँ आपका पेंट है फ्रो हो जाएगा then उसके बाद यहाँ पर जोदिके बूक selection तो दीके डिक्स और ISO image जोदिके उसके बगल में जोदिके select का option है just यहाँ पर आप select का option में click करें आपके सामने एक new window हो जाएगा जोदिके यहाँ से आपका जो ISO फाइल है just ISO फाइल को select क जाने के बाद यहाँ पर आप open करतीजे जोदिके मेरा यह totally complete हो चुका है then उसके बाद यहाँ पर जोदिके partition schema जोदिके यहाँ पर NBR and GPT है जोदिके आपकी यहाँ पर NBR रखना पड़ेगा then उसके बाद यहाँ पर जोदिके target system बाइस और UEFI जो भी by to put option हो इससे option को जाने जाने जीए यहाँ पर आप कोई भी change मत करें then उसके बाद यहाँ पर जोदिके volume level यहाँ पर volume level अगर आप इसको changes करना चाते हैं इसका name easily यहाँ से changes कर पाएंगे अगर आप इसको same name यहाँ पर रखना चाते हैं तो रख सकते कोई भी problem नहीं होगा then उसके बाद यहाँ पर जोदिके file system यह automatically fat 32 ले गिया है तो इसी file system को यहाँ पर रहने जीए then finally cluster size जोदिके यहाँ पर automatically यह by default ले गिया है अगर आप इसको changes करना चाते हैं तो यहाँ से changes कर पाएंगे चोदिके मैं इसको file default option यह इसी option को रहने जीए then finally मैं start में click करना ती यह फिर से bootable होना start हो जाँगा आप यहाँ से भी bootable कर पाएंगे स्टेप बाई स्टेप जो देखें यहाँ पर मैंने दोनों process पता हैं आप इनुवर्सल डिनक्स से भी कर पाएंगे नहीं तो प्रूफर से भी कर पाएंगे तो देखें यह तो मैंने Windows system से मैंने यह है अगर आपके पास उन्दू system नहीं है अगर आपके पास only इवन्तू system ह वी बीट छो बिरूप करेंगे तो चलिए देखते हैं तो हम लोगा कीम मत इस system के उपर आ चुके जाने के आपको स्टार्ट आप लिगना पास ऑन जोड़े कि यहाँ पर आपके समये आजुकर है जोड़े कि Startup Dix जस्ट इसके उपड़ा प्लिक करीं प्लिक करने के पाद यहाँ पर जोड़े कि Make Startup Dix Then Source Dix Image ISO जोड़े कि मेरा यह ISO फाल है जोड़े कि Automatically यहाँ पर ले लिया है जोड़े कि मेरा ISO फाल डेक्स्टॉप में है अगर आपके यहाँ पर शोर नहीं कर दिये ब्लैंक शोर कर दिये कि यहाँ पर अदर्स का ओप्शन है अदर्स में जाते हैं के बाद यहाँ पर आपके समये फिट से एक लिव उन्डो आ जाएगा देन आपने जो भी लोकेशन में यहाँ पर ISO फाल रखा हुआ है तो वाज़े आप इसलिए सिलेक्ट करके ओपें कर दीजे आपका ISO फाल यहाँ पर सेट हो जाए देन उसके बाद यहाँ पर जोड़ी की मेरा जो USB डाइप है जोड़ी के ओपनेटी फील यहाँ पर सेट कर लिया है देन उसके बाद फालिल यहाँ पर इस दोनों मैतोड को आपको देना पड़ेगा देने के बाद यहाँ पर मेक स्टार्टप डिक्स में जाने के बाद यह यह data lost हो जाएगा जोदिकि मेरा usd टाइप में कोई भी data नहीं है तो यहाँ पर आप yes में फिल्कर दीजे yes में फिल्करने के बाद आपने जो उदी user का password है यहाँ पर आप password दे दीजे password के बाद ही यह start हो जाएगा जो देखे यह writing dix image जो देखे यह process complete होने में minimum आपको 5-8 minutes लग सकती है यह dependable करती है आपका usb का speed के ऊपर तो देखे यह total complete हो जाने के पाद हम लोग बादी सारा process को step by step टेखेंगे तो दीखे तब तक मैं इस tutorial बोड़ा सर पॉस कर लेगा है तो finally यह आपर आप देख पार है जो दीखे यह usb bootable totally complete हो चुका है जो then उसके पाद आप कोई भी system में installation कर पाएंगे usb को जो दीखे मैंने यह आप थीनो पोसल्स बता हैं जो दीखे दो पोसल्स विटोस में आप कैसे usb bootable करेंगे जो दीखे सॉट्टर के दुरू अगर आप event में कैसे bootable करते हैं तो मैं यह भी मैंने दीखा दिया है जो दीखे आप कोई भी process से bootable get कर पाएंगे जो दीखे अगर आप जानना चाहते हैं जो दीखे इवान तो कैसे installation करते हैं विए अबार नहीं तो virtual box में तो मैं इसके उपर पहले से एक tutorial केट करते रखा हूँ आई होप आप लोग ने देखा होगा अगर नहीं देखा होगा तो मैं इस वीडियो की decision पर मैं इसके लिए देखा होगा अब ज़रूर एक बार watch कर लिजी तो आपके लिए और भी benefit होगा तो आप लोग आप लोग को रूटर आली समझ में आ चुका होगा जो हम लोग कैसे एक USB bootable pen type करते हैं और लिग यू बंदो के लिए अगर आप लोग का bootable के टाइम में कोई भी problem आरी कोई भी error आ रही है तो आप प्लिस कमें स्क्षिन में जरू रिप्लाई कर दोंगी आण्ड इस वीडियो को like and share करना ना बुरिए अगर आप लोग ने अभी तक भी नेटो की बुरीजी चैनले को subscribe नेगया तो चैनले को प्लिस सब्सक्राब कर लिजी और बेल आइकन को प्रेस करना ना बुरिए तीस से क्या होगा मैं जब भी नया व टॉपिक के ओपर टुटूरेल चाहते हैं तो ओभी प्लीज कमर्स ट्रेक्शन में ज़रूर रिपलाई करतीजिए तो मैं कोशिश करूंगी आने वाले दिन में उस टॉपिक के ओपर मैं आप लोग को टूटूरेल देने के लिए सुपि ओपि प्लीज रिपलाई करना ना भूलिए तो दोस्तो आज के लिए इतना है तो आने वाले दिन में हमलों बहुत कुछ करेंगी तो थैंक्स पर वाचिन